बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम Mohsin और आप देख रहे हैं forex sekho. इस चैनल के ऊपर रोज़ाना बेसिस पे मैं वीडियोस बनाता हूँ forex के हवाले से और आप फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे ट्रेडिंग करना सीख सकते हैं और एजुकेशनल वीडियोस हैं। आप डेमो पे ट्रेड करें और जब आप समझें कि आप ट्रेड के करने के काबिल हैं then आप इसमें रियल अकाउंट पे काम कर सकते हैं। तो यहाँ पे आज हम लाइव एनालिसिस भी इसका थोड़ा सा देखेंगे गोल्ड का आज, क्योंकि मार्केट इसकी बंद हो जाएगी, फ्राइडे है और सैटरडे संडे आपको पता है कि forex की मार्केट जो है वो काम नहीं करती सिवाय क्रिप्टो करेंसीज़ के। और इसके साथ जो है वो आज की क्योंकि मार्केट बंद होगी और इसको थोड़ा सा हम देखेंगे कि हमने ट्रेड्स बंद करनी है या नहीं बंद करनी और कितना जो है वो हम यहाँ पे मज़ीद हम जो है ना इसका क्या वेट कर सकते हैं। देखिए, अगर आप डे ट्रेडिंग कर रहे हैं तो डे ट्रेडिंग के अंदर तो आपको रोज़ाना बेसिस पे अपनी जो ट्रेड्स हैं उनको बंद करना चाहिए, ठीक है। अगर आप स्विंग ट्रेडिंग करते हैं यानी कि आप थोड़ा सा लॉन्ग टर्म ट्रेड करते हैं, यानी तीन दिन चार दिन या एक वीक की ट्रेडिंग करते हैं, तो then आप आ, उसको जो है वो वे वेट कर सकते हैं। बट अभी क्योंकि मार्केट का आज क्लोजिंग डे है, हफ्ता और एतवार होगा जिसमें आपकी आ, जो ट्रेड है वो एक्ट नहीं होगी आगे नेक्स्ट, तो उसके लिए क्या होगा कि बेहतर है कि आपकी जो ट्रेड्स हैं उनको फ़िलहाल बंद करना अच्छा होता है ताकि आप नेक्स्ट मार्केट की मूवमेंट को देखते हुए आप नेक्स्ट डिसीजन जो है वो कर पाएँ। अभी ये वाली जो एक पॉइंट है वो मैंने आप दोस्तों के साथ शेयर किया था। ये दो ट्रेड्स देखें मैंने आपसे यहाँ पे दो ट्रेड्स जो है ना वो ली हैं, कौन कौन सी ट्रेड्स हैं और किस वजह से ली हैं वो भी आपको बताता हूँ। आपको समझने में भी आसानी रहेगी और दूसरा ये कि आपको इससे हेल्प मिलेगी और उस तरीके से फिर आप ट्रेडिंग में जो है वो हिस्सा ले सकते हैं। और आपको जैसे कि प्राइस एक्शन की वीडियोस भी अब आना शुरू हो जाएंगी और ये भी एक उसका पार्ट है, तो आपको समझ आएगा कि किस तरह से हम जो है ना वो ट्रेडिंग यहाँ पे कर रहे हैं। देखें यहाँ पे दो किस्म के चार्ट आपको नज़र आ रहे हैं, एक डेली का और एक एच वन का। अब डेली के अंदर मैं ट्रेंड और बाकी चीज़ें उसके लेवल्स को देख रहा हूँ और साथ में जो ट्रेड ट्रेड मैं एग्जीक्यूट करता हूँ वो एच वन में करता हूँ। मैं करता हूँ स्विंग ट्रेडिंग, मतलब थोड़ा सा लॉन्ग आप कह लें कि दो तीन चार दिन की ट्रेडिंग मैं मतलब ट्रेड ओपन रखता हूँ। कुछ करते हैं डे ट्रेडिंग जो रोज़ाना बेसिस पे डे ट्रेड कर रहे होते हैं। अकाउंट्स के हिसाब से वो डिपेंड करता है कि आपको किस तरह का डिसीजन लेना है, आपने डे ट्रेडिंग करनी है या फिर आपने स्विंग करनी है या फिर आप स्कैल्पिंग करेंगे, क्या चीज़ आप करेंगे, तो वो डिपेंड करते हैं आपके मजाज के ऊपर भी और आपके अकाउंट के ऊपर भी पे भी कि आपका कितना किस लेवल का अकाउंट है। ये देखें, ये ट्रेड जो है ना ये मैंने एक्टिव की थी एक ट्रेड मैंने ली थी ग्यारह को, आप डेट देख रहे हो, और दूसरी ट्रेड मैंने यहाँ पे ली है बारह नवंबर को। दोनों ट्रेड्स बाय की ट्रेड हैं ट्रेड हैं और ये गोल्ड के ऊपर लगाई गई हैं, ये इसकी प्राइस थी। और स्टॉप लॉस, जैसे मैंने आपको बोला कि स्टॉप लॉस के साथ आप लाजमी काम करें, तो स्टॉप लॉस जो है वो यहाँ पे मैंने रखा हुआ है और स्टॉप लॉस और टीपी के साथ मैं यहाँ पे स्टॉप लॉस के साथ जो है वो मैं काम कर रहा हूँ। ठीक हो गया। और यहाँ पे टीपी लगाना इतना ज़रूरी नहीं है, आप वैल्यूज़ को बंद कर सकते हैं लेवल्स को, लेकिन अगर आपके अपोजिट मार्केट चलती है, जैसे कि ये पीछे हुआ था और काफ़ी दोस्तों को शायद लॉस हुआ हो इसमें, मार्केट बायो ट्रेंड में थी और अचानक गिरी है नीचे, तो उस सूरत में जो स्टॉप लॉस है वो आपको बचाता है। एक वीडियो स्टॉप लॉस की मैं बना चुका हूँ, वो लास्ट वाली वीडियो उसको आप लाजमी देखें कि किस तरह का आपने स्टॉप लॉस लगाना है। आने वाली वीडियोस भी इंशाल्लाह उसमें होंगी, स्टॉप लॉस लाजमी यूज़ करें। अभी यहाँ पे मैं ट्रेड क्यों बंद करना चाह रहा हूँ, उसकी पहली रीज़न तो ये है कि यहाँ पे आर एस आई अपने सेवेंटी से ऊपर ट्रेड कर रहा है और दूसरा ये टू हंड्रेड मूविंग एवरेज के ऊपर भी मार्केट यहाँ पे एक आ, उसको रेजिस्ट कर रही है, ठीक है, उस हिसाब से एच वन में अगर हम देखें तो। और दूसरा मार्केट की क्योंकि क्लोजिंग है तो इसलिए मैं इसको बंद करना चाहूँगा। अब ट्रेड्स ये मैंने एक्टिव क्यों की, यहाँ पे दो बाय की ट्रेड किस वजह से ली हैं। देखिए एक ट्रेड अगर एच अगर आप डे वन के चार्ट फ्रेम को देखें तो ये एक लेवल बना रखा है मैंने काफ़ी टाइम से, मैं आपको ये भी दिखा भी रहा हूँ ब्लू लाइन के अंदर, ये ऊपर भी है और ये नीचे भी है। ये वाला एरिया अब रेजिस्टेंस है, जब तक मार्केट इसको ऊपर क्रॉस नहीं करती और इसके ऊपर ट्रेड नहीं करती, ये एरिया रेजिस्टेंस एरिया है और ये आपका सपोर्ट एरिया है। सपोर्ट एरिया में अगर आप देखें तो एक दफ़ा यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच दिन पीछे भी मार्केट ने ट्राई किया, लेकिन इस एरिया को मार्केट तोड़ने में नाकाम रही और यहाँ से ऊपर चली गई। उसके बाद ऊपर वहाँ से गिरी और यहाँ पे देखें एक दोबारा उसने ट्राई किया और अगेन उसने तीसरी दफ़ा ट्राई किया और यहाँ पे भी एक दो तीन चार दफ़ा मार्केट इसी एरिया के पास पास रही है और इसको तोड़ने की कोशिश की, बट वो नहीं तोड़ पाई। तो मतलब ये काफ़ी स्ट्रांग एरिया है और इसीलिए हमने उसका एक लेवल खींच रखा ताकि यहाँ पे हम उसको देख सकें। अब जब इस एरिया के मार्केट पास आई तो यहाँ पे देखें, अब ट्रेड मैंने इसको देख के नहीं ली, लेकिन इस टाइम मार्केट यहाँ पे थी और मार्केट यहाँ पे देखें काफ़ी टाइम से ये ऐसे मूव कर रही थी, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे थी आई थिंक सो, ठीक है, यहाँ पे नहीं ग्यारह नवंबर ये वाला एरिया, ठीक है। तो ये वाली देखें एच वन में जब वो नीचे आई तो मार्केट यहाँ पे काफ़ी टाइम छोटी कैंडल्स बनाती रही है और ऊपर की तरफ ये ट्रेंड पकड़ा उसने, ये अपने जो लो थे उसको ब्रेक करती गई और ऊपर हाई लगाती रही है, ठीक है, यानी कि हायर लोज लगाती रही है। अब यहाँ पे आप चेक करें, इसके लिए एक मैंने लाइन भी यहाँ पे लगाई और यहाँ से हमने एक ट्रेड एग्जीक्यूट की थी इस लेवल को देखते हुए, ये वाली ये ट्रेड लगी हुई और इसका जो स्टॉप लॉस है वो हमने रखा नीचे।
अठारह अड़तीस पे। और ये जो स्टॉप लॉस है ये उसी रूल के तहत रखा गया है जो मैंने लास्ट वाली वीडियो बनाई है, जो कि आपकी परसेंटेज को, अकाउंट के परसेंटेज को देखते हुए, और ये परसेंटेज कितना है, अगर आप इसको देखें तो ये वही वाला है टू फिफ्टी फोर डॉलर जो कि मैं लास्ट वीडियो में बता भी चुका हूँ। और ये टू परसेंट का रिस्क है बारह हज़ार डॉलर्स के ऊपर, ठीक है, टू परसेंट का रिस्क है। तो वो उस हिसाब से मैंने यहाँ पे लगाया, लेकिन वो एक बहुत ही अच्छी पोजीशन पे लगा हुआ है। उसके बाद देखें दूसरी ट्रेड मैंने एक्टिव क्यों की। दूसरी ट्रेड को मैंने वेट किया, यहाँ पे मैंने दो ट्रेड्स नहीं लगाई, दूसरी ट्रेड हमने दूसरे रूल के मुताबिक एक्टिव की। दूसरा कौन सा मैंने आपको बताया था कि जब भी मार्केट पचास के मूविंग एवरेज से ऊपर जाती है देन आप इसके ऊपर बाय की ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। और आप पीछे भी देखिए तो पचास के ऊपर अगर ट्रेड कर रही है मार्केट तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि हम यहाँ पे अच्छी ट्रेड ले सकते हैं। और काफ़ी टाइम, कितने घंटे मार्केट इसी एरिया को वो तोड़ नहीं पाई, तो यहाँ से हमने एक बाय की ट्रेड ली। और इसका जो स्टॉप लॉस है वो स्टॉप लॉस मैंने लगाया लास्ट दिन का, जो ये अब मैंने ऊपर कर दिया वैसे, लेकिन ये है कि इसका जो स्टॉप लॉस था वो कल वाला जो लो था उसके नीचे लगाया, ठीक है। और उसके बाद स्टॉप लॉस लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अदरवाइज़ आप जो है वो उसमें आपको लॉस होने के चांसेस हो सकते हैं। उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट अब ये एक लेवल है, अब नेक्स्ट मार्केट की क्या मोमेंट है। अब हमने यहाँ पे मार्केट क्लोज कर दी और अभी हमारे पास जो प्रॉफिट चल रहा है वो आप देख सकते हैं लाइव, आप यहाँ पे देख सकते हैं फोर फोर्टी फोर डॉलर्स का प्रॉफिट चल रहा है। और <clears throat> अब हमने इसमें क्या करना है कि नेक्स्ट ये एक लाइन लगा रखी है मैंने। ये लाइन क्यों लगा रखी, क्योंकि मार्केट ऊपर की तरफ मूव कर रही है और सेम इसी एरिया को वो ब्रेक नहीं कर पा रही। और यहाँ पे अगर आप देखें तो एक आ, जो बेरिश कैंडल है वो बन रही है एच वन के अंदर, और डे वन के अंदर अभी बुलिश कैंडल है और यहाँ पे बेरिश कैंडल आपको नज़र आ रही है। तो इसमें यह है क्या कि क्योंकि आर एस आई काफ़ी सेवेंटी से ऊपर मूव कर रहा है तो मार्केट थोड़ा सा नीचे आ सकती है, लेकिन ये परमानेंटली नीचे नहीं आएगी। यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा लेवल है जो कि मैं अभी यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँ, ये वाला। आप अगर इस लेवल को देखें तो बहुत ही क्रूशल आप इसे कह सकते हैं, बहुत मतलब कि एक स्ट्रांग लेवल है। यहाँ पे कितने घंटे मार्केट जिसने इस एरिया को ब्रेक करने की कोशिश की, फिर ऊपर गई, फिर इस एरिया को ब्रेक करने की कोशिश की, नहीं आ सकी, और फिर इसके ऊपर जाने के बाद फिर अगेन इस एरिया को उसने टच किया, फिर अगेन इस एरिया से जब ऊपर निकली है तो यहाँ से वो मार्केट बाय किया। अगर अब मार्केट डाउन आती है तो आप अगेन बाय की ट्रेड लेंगे, ठीक है। बाय की ट्रेड आप ले सकते हैं क्योंकि अभी इस टाइम फिफ्टी के ऊपर और एच वन के अंदर फिफ्टी के ऊपर और टू हंड्रेड के मूविंग एवरेज के ऊपर मार्केट ट्रेड कर रही है। और अगर हम एच वन में डे वन में देखें तो टू हंड्रेड के मूविंग एवरेज से ऊपर है, मतलब ये भी हमें अभी बाय का जो एरिया है वही अभी हम उसमें खड़े हैं। और अभी गोल्ड को जो है ना वो सेल करने, अगर सेल में प्रॉपर सेल में जाना है या अपना ट्रेंड चेंज करना है तो उसको ये वाला एरिया यानी कि अठारह चालीस ये ब्रेक करना पड़ेगा। अगर ये ब्रेक करती है तो देन हम सेल के बारे में सोच सकते हैं, अदरवाइज़ जब भी मार्केट डाउन आए तो आपने बाय की पोजीशन लेनी है। अब यहाँ पे हम बाय की पोजीशन इस एरिया पे ले सकते हैं या इस एरिया पे ले सकते हैं, वो आपने अपने मनी मैनेजमेंट के हिसाब से आपने ट्रेड्स को एक्टिव करना है, अदरवाइज़ आपने नहीं करना, उसको देखते हुए करना है, ठीक है। अच्छा जी, उसके बाद अगर मार्केट यहाँ से डाउन आती है और साथ हम थोड़ा सा फॉलो करेंगे आरएसआई को और बाकी कुछ इंडिकेटर्स को, बाकी कुछ कैंडल्स को भी देखना पड़ता है। आने वाली वीडियोस में मज़ीद हम इस चीज़ को एक्सप्लेन भी करेंगे। तो यहाँ पे आपने ये दो लेवल्स ऐसे हैं जिनको आपने देख के चलना है और ये एक तो ट्रायंगल है और ट्रायंगल से मार्क अभी जो है वो बाहर है, आप देखेंगे गोल्ड दोबारा से यहाँ तक हो सकता है नीचे मूव करे और यहाँ से फिर अगेन ये ऊपर की तरफ मूव कर सकता है। अब नेक्स्ट जो लेवल है वो इसका यही है, जो ब्लू एरिया है, ये आप डे वन में अगर चेक करें तो ये डे वन के अंदर आपका ये वाला लेवल है। अगर मार्केट इससे दोबारा क्लोजिंग देना शुरू कर दे नीचे की तरफ तो फिर आप क्या कर सकते हैं, अगेन आप यहाँ से आ, सेल की एंट्री ले सकते हैं फिफ्टी के मूविंग एवरेज को क्रॉस करने के बाद। जब तक ये अगर फिफ्टी के मूविंग एवरेज डे वन के अंदर ऊपर क्रॉस करना शुरू कर दे तो फिर आपने सेल की यहाँ पे एंट्री नहीं लेनी, रिस्की हो सकती है। लेकिन आप यहाँ पे सेल एंट्री कर सकते हैं अगर मार्केट इस रेंज में आती है और इसका स्टॉप लॉस बहुत ही क्लोज रखना आपने इस एरिया में, क्योंकि अगर मार्केट ऊपर जाती है ज़्यादा चांसेस बाय के हैं, बट आ, हम यहाँ पे रिस्क ले सकते हैं, सेल का रिस्क ले सकते हैं। ये ऑलरेडी हमने यहाँ पे भी लिया था, ठीक है। अगेन हम ले सकते हैं बट आपने ध्यान से और मनी मैनेजमेंट के हिसाब से आपने ट्रेड करनी है। तो ये एक छोटा सा लाइव एक एनालिसिस भी था गोल्ड का, और दूसरा मैंने आपको दिखाना चाहा कि हमने यहाँ पे ट्रेड एक्टिव करवाई थी, हमारा जो फेसबुक ग्रुप है उसके अंदर भी ये ट्रेड मैंने एक्टिव करवाई थी इसी एरिया के ऊपर जहाँ पे मैंने ट्रेड्स लगाई हैं, और जिन्होंने लगाई थी उस टाइम ट्रेड्स वो अल्हम्दुलिल्लाह प्रॉफिट में चल रहे होंगे, और अगर किसी ने इसके साथ लगाई है तो आप ज़रूर कमेंट करिएगा। दूसरा ये है कि अब हमें नेक्स्ट मंडे को क्लोजिंग देखना पड़ेगी, ओपनिंग प्राइसेस देखना पड़ेंगी नेक्स्ट मंडे की डे का एनालिसिस की, और उसके हिसाब से फिर हम फिर हम मज़ीद मार्केट को जो है वो एनालाइज कर सकते हैं और उसकी वैल्यूज़ को देख सकते हैं। लेकिन ये वाला एरिया मैंने अभी आपको बता दिया, यहाँ पे अगर आप आ, आती है मार्केट दोबारा से और मुख्तलिफ़ इंडिकेटर्स आपको और भी बताती हैं चीज़ें। आ, कुछ कैंडल्स भी आप अगर आपको इशारा दे रहे हैं तो आप यहाँ से बाय कर सकते हैं, लेकिन आज ना करें तो अच्छा है, आप मंडे को इसको ट्रेड करें। अभी रेस्ट करें, रिलैक्स हों, एंजॉय करें अपना वीकेंड, और जितनी भी आपने ट्रेड्स में से प्रॉफिट उठाया है तो वो आप रिलैक्स करें, एंजॉय करें उस प्रॉफिट को लेके हफ्ता इतवार को, और उसके बाद फिर आप इसको नेक्स्ट में जो है ना वो ट्रेड कर सकते हैं। अगर आपके किसी ऐसे दोस्त जिसका लॉस हुआ है तो वो भी बार बार ट्रेड्स को ना करे, थोड़ा सा अपने माइंड को रिफ़्रेश करें और दोबारा से हम ये मार्केट कहीं पे जा नहीं रही तो हम दोबारा से भी प्रॉफिट ले सकते हैं, अपना लॉस भी रिकवर कर सकते हैं, लेकिन हमें सीखना पड़ेगा, प्रैक्टिस करना पड़ेगी, हम एग्जैक्टली कहाँ पे आ, क्या मिस्टेक हमने की हैं वो सारी चीज़ें हमें देख के करना पड़ेंगी। तो अभी मैं आपके सामने ये ट्रेड्स बंद कर रहा हूँ। नेक्स्ट ट्रेड जब भी मैंने एक्टिव की और कौन से एरिया पे की वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। और कैसी वीडियो लगी है आपने कमेंट में ज़रूर बताना है। अल्लाह हाफिज़।